जै माता दी हर हर महादेव 2024 सावन महने में अस्टमी का बरत कितने तारिक को किया जाएगा पूजा सुब महरत राहुकाल का समय संपूर्ण जानगारे इस वीडियो में उपाई के साथ आपको प्राप्त होगी तो ध्यान से अंत तक सुनिएगा और बने रहिएगा जैसे कि हर एक माह पढ़ने वाली अस्टमी का अपना स्रेश्ट महत्व है मातारानी को समर्पित यह दिन अपने आप में विसेश सावन महना होने के कारण यह अपने आप में बहुत खास इस बार सईयोग के साथ हो रहा है आप भी चाहते हैं अस्टमी ब्रत सुरू करना तो आप सभी इस सावन महने के अस्टमी से सुरू कर सकते हैं हलाकि इसका वीडियो मैंने विस्त्रित बनाया है कैसे कब कि स्वरूप में इस ब्रत को पूजा उद्या पनित्ते दी करना चाहिए कमेंट्स में मैं उसे पिन कर दूँगी करपिया आप उसे देखिएगा जरूर से जैसे कि आप सभी को इस दिन ब्रह्म मोहरत में सभी कार्यों से निवरित होकर मातारानी को एक चौकी में विराजमान करना चाहिए सावन का महना है तो महादेव का भ्यूपी दिविधान से पूजन करें संचिप्त अर्थाथ सयुक्त रूप से पूजन करना सुभिस्रेश्ट फलो पूत्र प्राप्ति वैबाही किच्छा को पूर्ण करने वाला रोग कर्ज मुक्ति से पूर्ण रूप से जो आपके मन में है बात वहक करने वाला होता है ऐसे में आप सभी को भी इस दिन स्रेश्ट कारे करना चाहिए किसी कन्या को खीर खिलाते हैं उसे कुछ ना कुछ भ धान से आप से जितना संभव हो पूजन पाठन करें पूरे दिन भर में मातारानी के नाम मंत्रों का स्मरण करकर साम के समय अपने ब्रत उपवास को खोल सकते हैं दो हजार चौबिस में यह ब्रत कप किया जाएगा ध्यान से सुनिएगा पंचांग में पूर्ण रूप से लिखित है वर्नित है कि यह जो अस्टिमी है वह 27 जुलाई 2024 को रातरी में 9 बचकर 20 मिनट पर सुरू होगी और इसकी समापन 28 जुलाई 2024 की रात को 7 बचकर 27 मिनट के आसपास समापती की और हो रही है सुरवात तो 27 को होगी और समापन 28 को होगा ऐसे मैं सनातन धर्म में में लिखित हO मुठत को 7 सवन महा के पक्रिशन पक्ष का यह सुभ दिन हो रहा है और थात इसी धिन हमें व्रत धारन करना होगा 28 जुलाई के दिन रविवार का दिन हो रहा है तो सूरी नारण भगवान का भी यह act दिन हो गया इस दिन नक्षत्र जो है सूल और सिद्ध हो रहा है जुकि अपने आप में अद्भुत और विसेश जाना जाता है सरवार्थ सिद्ध योग सभी कार्यों के लिए बहुत सुब और स्रिष्ट माना जाता है इसके साथ ही अपके प्रशना आते हैं कि आप दिदी हमें साथ साथ राहुकाल का भी समय बताया करें ताकि हमारी जो कार है वह निर्विग ने संपन हो राहुकाल ज्यादा सुब और स्रेश्ट समय नहीं जाना जाता ऐसे मैं आप सभी थोड़ा ध्यान रखिएगा राहुकाल का समय रविवार को अर्थार जिस दिन अस्टमी है उस दिन साम को हो रहा है साम पांच बचकर 33 के आसपास हो रहा है इस तरह से यह जानकारी थी वीडियो प्योगी रहती है तो करप्या लाइक करें शेयर करें सस्क्राइब करें कमेंट्स में हर हर महादेव लिखना ना भूलें